Dear friend, subscribe my YouTube channel technical science info, subscribe करिए और शेयर करिए। आज हम पढ़ेंगे बायोलॉजी का v v i questions, chapter number one twelfth का जीव जगत। आइए हम क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है 124 गुणसूत्र 124 जीवाणुओं के निर्माण में कितने अर्धसूत्र विभाजन की आवश्यकता होती है? इसका आंसर है बी। केचुआ प्राणी है, एकलिंगी है, द्विलिंगी है, तो आप बोलेंगे केचुआ कभी भी द्विलिंगी होता है। इसका आंसर बी होगा। तीसरा क्वेश्चन आता है, इनमें कौन सा भाग अंगुणित है? इसका आंसर होगा सी, पराग। चौथा क्वेश्चन आता है, इनमें, इनमें किसके बांग्ला का आतंक कहा गया है? इसका आंसर है बी। पांचवा क्वेश्चन आता है, इनमें कौन ठहरे हुए पानी में उगकर ऑक्सीजन खींच लेता है? तो यह आंसर इसका होता है जलकुंभी। जलकुंभी कभी भी पानी से ऊपर रहता है, ऊपर रहकर या पानी में अंदर भी हो तो ऊपर निकलकर ऑक्सीजन खींच लेता है, ऑक्सीजन लेने का समर्थ होता है। चलिए अगला क्वेश्चन होता है, जब नर और मादा गैरोमीटर में युग्मित होते हैं तब कहलाता है बी अलैंगिक जनन, बी अलैंगिक जनन। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, मादा चक्र में पाया जाता है इनमें सभी, गाय, भेड़, कुत्ता। इसका ऑप्शन डी होगा। आइए आठवां होता है, उच्च श्रेणी के पौधा में निषेचन होता है तो आंतरिक होता है। इसका आंसर बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हल्का कंद का उदाहरण है सल कंद है। इसका आंसर होगा सी प्याज। दसवां क्वेश्चन का आंसर होगा बी वंशिक भाग। नेक्स्ट क्वेश्चन का होगा तीन निषेचन का परिणाम होता है सी। तेरहवा क्वेश्चन है, बीजाणुओं द्वारा जनन करने वाले पौधे जैसे माल्स फर्न सामान्य किस समूह में रखे जाते हैं? इसका आंसर होगा सी। चौदहवा क्वेश्चन है, ये परिवर्तन जो लवाज को बिहार पैक में परिवर्तन कर देता है, इसका आंसर होगा सी।
इसका पंद्रहवा क्वेश्चन है, ध्रुव पोषण में कितने क्रोमोसोम होते हैं? क्रोमोजोम होते हैं। इसका आंसर होगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब संतति की उत्पत्ति एक जनक द्वारा होता है तब यह क्या कहलाता है? इसका आंसर होगा डी। स्क्रीन पर जैसे दिख रहा होगा डी होगा, आंतरिक, आंतरिक निषेचन, आंतरिक निषेचन। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, शुक्राणुओं के मध्य भाग में क्या पाया जाता है? स्तनधारी शुक्राणुओं के मध्य भाग में क्या पाया जाता है? तो इसका आंसर होगा सी, माइटोकॉन्ड्रिया। उन्नीसवां क्वेश्चन का आंसर है, पहले पढ़ लेते हैं क्वेश्चन क्या कहता है। क्वेश्चन कह रहा है, चमगादड़ द्वारा, चमगादड़ द्वारा परागण कहलाता है, कहलाता है। तो इसका आंसर होगा सी। ये question twelfth class biology objective question 2021 में पूछा गया है, 2021 में पूछा गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है बीसवा, जनक समान जीव प्राप्त हो सकता है। इसका आंसर है डी, विखंडन से। कभी भी जीव प्राप्त हो सकता है जनक का तो विखंडन से ही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्विखंडन में, द्विखंडन किसमें पाया जाता है? तो आंसर है डी, अमीबा, पैरामीशियम दोनों में, क्योंकि आप पढ़े होंगे कि ये, ये कभी भी अमीबा को या पैरामीशियम को काट कर अलग कर दिया जाए यह फिर से एक खंडित होकर भी अपना एक श्रृंखला बना लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है बाईसवां, मुकुलन द्वारा जनन किसमें होता है? तो आंसर होगा ईस्ट में। क्यों? कभी भी आपने देखा होगा कि मुकुलन एक ईस्ट बैक्टीरिया है, एग्जाम्पल में लिया जाए तो शहर बाजार में बनाई गई जलेबी में भी ईस्ट का पाउडर डाला जाता है। Thank you. Next question तेईसवा, तेईसवा क्या कह रहा है, कुंडिया का निर्माण किसमें होता है? इसका आंसर होगा ए, इसका आंसर होगा ए। आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, आंसर ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है पच्चीसवां, जलकुंभी जलकुंभी पैंसठ हजार से अधिक पौधा कितने माह में उत्पन्न कर सकता है? इसका आंसर होगा आठ, आठ माह में। इसका आंसर है आठ माह में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, छब्बीस क्वेश्चन कह रहा है इनमें कौन केवल एक बार अपने जीवन काल में पुष्प पैदा करता है? इसका आंसर होगा ए, इसका आंसर ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु शस्त्र का चक्र किसमें होता है? इसका सभी होगा, क्योंकि मनुष्य, बंदर और चिंपैंजी ये तीनों में भी पाया जाता है, ये निम्नलिखित सभी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, next question sorry next question है, द्विलिंगी प्रणाली के उदाहरण हैं, तो इसका आंसर होगा डी, इसका आंसर डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य के युग्म को में गुणसूत्र की संख्या होती है छियालीस, आपने सब जानते हैं छियालीस होती है, छियालीस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी ये भी objective question of the biology class twelfth chapter one में ये क्वेश्चंस दो हज़ार इक्कीस में ये क्वेश्चंस पूछा गया था। उनतीसवां क्वेश्चंस दो हज़ार इक्कीस में ये क्वेश्चंस पूछा गया था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन तीस है, इनमें कौन अंड प्रजनक प्रणाली है? तो इसका आंसर डी होगा, क्यों ये तीनों में पाया जाता है, इसका आंसर तीनों होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, जब निषेचन जीव के शरीर के बा, बाहर
धुंधले हुए हैं मंजर मेरे।
जब निषेचन जीव के शरीर के बाहर होता है तब उसे कहते हैं बाह्य निषेचन, बाह्य निषेचन, बाह्य निषेचन।
धुंधले हुए।
नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी विधि अलैंगिक प्रजनन की नहीं है? सी। आंसर है सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, युग्मक स्थानांतरण हो सकता है जल द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में निम्न में से किससे बाह्य निषेचन होता है? इसका मेढक होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। इनमें इनमें किसमें जल माध्य से निषेचन होता है? डी, इनमें से सभी। सत्ताईसवां क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा उभयलिंगी पद नहीं है? इसका आंसर होगा पपीता पी ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वर्ष प्रजनन होता है होता है अलय वर्ष प्रजनन होता है, इसका आंसर होगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है लास्ट, इसका आंसर आप लोग कमेंट में दीजिएगा, ठीक है। देखिए VVI question subject biology chapter one जीव जगत, टेलीग्राम लिंक दिया गया है, इस लिंक में आप लोग ज्वाइनिंग हो जाइएगा तो इसका पीडीएफ मिल जाएगा। बायोलॉजी ऑल चैप्टर का पीडीएफ नोट्स हाथ से लिखी हुई आपको प्रोवाइड किया जाएगा, इसलिए आप अपने दोस्त के पास शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ऑन करिएगा, क्योंकि जो भी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। थैंक यू, जय हिंद।